हेलो दोस्तों, technical guideline में एक बार फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों, जब भी आप ऑनलाइन कोई फॉर्म फिल करते हैं तो आपको अपना डॉक्यूमेंट स्कैन करके jpg फॉर्मेट या pdf फॉर्मेट में अपलोड करना पड़ता है। इसके लिए आपको प्ले स्टोर में बहुत सारे mobile ऐप मिल जाएंगे, लेकिन उनमें से कुछ ही ऐप ऐसे होते हैं जो सही तरह से काम करते हैं और जिनमें हमें कुछ खास फीचर्स मिलते हैं। आज मैं आपको बताऊंगा कि Microsoft Lens App का यूज़ करके आप किसी डॉक्यूमेंट को कैसे स्कैन कर सकते हैं और jpg या pdf फॉर्मेट में सेव कर सकते हैं। तो बने रहिए मेरे साथ और इस video को बिना स्किप किए एंड तक देखते रहिए। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो video के नीचे ये जो सब्सक्राइब बटन है इस पर आप अभी तुरंत क्लिक कीजिए। इसके बाद इस बेल आइकन पर क्लिक कीजिए और ऊपर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लीजिए। इससे आपको इस चैनल पे आने वाले हर नए video की नोटिफिकेशन मिल जाएगी और आप हर नए video को सबसे पहले देख सकते हैं। तो दोस्तों, आप इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लीजिएगा अपने mobile पे। आप प्ले स्टोर ओपन कीजिएगा और सर्च बॉक्स में सर्च कीजिएगा Microsoft Lens. सर्च करने के बाद आप इसे इंस्टॉल कर लीजिएगा। मैंने इसे पहले से इंस्टॉल कर लिया है। ये मुझे अपडेट करने के लिए बोल रहा है तो मैं इसे अपडेट कर लेता हूँ। अपडेट हो चुका है तो चलिए मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। दोस्तों ये देखिए, ये एप्लीकेशन है। इसमें आप किसी भी एंगल में डॉक्यूमेंट को स्कैन करेंगे, वो ऑटोमेटिकली डॉक्यूमेंट को स्केलिंग कर लेगा कि आपका डॉक्यूमेंट कहाँ पे है, कैसा पोजीशन में है। ये देखिए, किसी भी एंगल में आप इसे स्कैन करेंगे, अपने आप ये डॉक्यूमेंट को स्कैन कर लेता है। मतलब पोजीशन ये खुद ब खुद आपका पोजीशन सेट कर लेता है और उसे सही रेक्टेंगल या स्क्वायर जो भी है वो सेट कर लेगा। इसमें कुछ नीचे फीचर्स दिया हुआ है अलग-अलग, पहले वो फीचर्स मैं आपको बता देता हूँ। ये देखिए, सबसे पहले है वाइट बोर्ड। अगर आपके पास वाइट बोर्ड है, आप वाइट बोर्ड में लिखा हुआ कोई भी चीज़ को स्कैन करना चाहते हैं तो इससे कर सकते हैं। इसके बाद है डॉक्यूमेंट। नेक्स्ट है एक्शन। ये भी बहुत ही कमाल का फीचर है। आप एक्शन में जाएंगे, यहाँ पे देखिए कुछ स्पेशल फीचर्स है। फर्स्ट जो ऑप्शन है, इसमें आप किसी भी टेक्स्ट को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। मतलब कोई भी डॉक्यूमेंट में अगर टेक्स्ट है, आप उसे कॉपी करके किसी फाइल में लिखना चाहते हैं तो यहाँ से उसे एक्सट्रैक्ट करके और कॉपी कर सकते हैं। नेक्स्ट जो ऑप्शन है ये टेबल का ऑप्शन है। आप इस पर क्लिक करके मान लीजिए आपका कोई डॉक्यूमेंट में सिर्फ टेबल है तो आप उस टेबल को स्कैन कर सकते हैं। इसके बाद है ये टेक्स्ट को रीड कर सकते हैं। अगर कोई कॉन्टैक्ट है किसी डॉक्यूमेंट में तो सिर्फ कॉन्टैक्ट को एक्सट्रैक्ट करेंगे। इसके बाद है क्यूआर कोड। आप यहाँ से क्यूआर कोड को भी स्कैन कर सकते हैं। अगर मान लीजिए किसी आपका कोई डब्बा है, कोई mobile phone का डब्बा या कोई भी ऐसा चीज़ जहाँ पे आपका क्यूआर कोड दिया हुआ है तो आप उसे भी स्कैन कर सकते हैं।
नेक्स्ट ऑप्शन इसमें बहुत सारे हैं, बिजनेस कार्ड, फ़ोटो, तो इतने इतने सारे ऑप्शंस इसमें आपको दिए हुए हैं। तो इसमें आपको अगर डॉक्यूमेंट स्कैन करना है तो आप डॉक्यूमेंट वाले ऑप्शन को क्लिक कीजिएगा और आप डायरेक्टली डॉक्यूमेंट को ऐसे फ़ोटो शूट करके स्कैन कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पे बाएं साइड में देखिए इंपोर्ट का ऑप्शन दिया हुआ है, आप इस पर क्लिक कीजिएगा तो ये आपका गैलरी ओपन हो जाएगा और आप अपने गैलरी से कोई डॉक्यूमेंट को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। चलिए मैं यहाँ पे एक डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करके आपको दिखा देता हूँ। अगर एक से ज़्यादा डॉक्यूमेंट है तो आप एक एक करके सभी डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट कर लीजिएगा। सिलेक्ट करने के बाद उसे क्रॉप करके पहले रिसाइज़ कर लीजिएगा और उसे आप अपने अनुसार अपना ऑर्डर अपने अनुसार उसे सीरियली रख सकते हैं, मतलब ऑर्डर में रख सकते हैं। अभी ये देखिए डॉक्यूमेंट ये पूरा नहीं आया है, तो इसके लिए यहाँ पे क्रॉप का ऑप्शन दिया हुआ है, आप इस पर क्लिक कीजिएगा और इसे जस्ट ड्रैग करके फुल कर दीजिएगा, ये कंप्लीट डॉक्यूमेंट को स्कैन कर लेगा। कंफर्म कीजिएगा। इसके अलावा यहाँ पे फ़िल्टर का ऑप्शन है, आप फ़िल्टर पे क्लिक कीजिएगा। अगर आप, ऐसा कोई डॉक्यूमेंट है जो क्लियरली नहीं दिख रहा है तो आप यहाँ से उसका लाइटनिंग चेंज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे लाइट एंड बी एंड डब्ल्यू मतलब ब्लैक एंड वाइट, तो इसमें से जो ऑप्शन में आपका डॉक्यूमेंट क्लियर दिखे आप उस ऑप्शन को सिलेक्ट करके अपना डॉक्यूमेंट को सेव कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ से बैक कर देता हूँ और यहाँ पे कुछ और ऑप्शन दिया हुआ है मोर, यहाँ से आप क्लिक कीजिएगा तो ये देखिए इतने सारे ऑप्शन दिए हुए हैं। यहाँ से आप और भी इमेज ऐड कर सकते हैं। फ़िल्टर का तो मैंने बता दिया। आप यहाँ से रोटेट कर सकते हैं। अगर आपका डॉक्यूमेंट आपको नहीं रखना है तो यहाँ से डिलीट कर सकते हैं और अगर अपने डॉक्यूमेंट में कुछ टेक्स्ट डालना है तो यहाँ पर टेक्स्ट पर क्लिक करके आप कुछ लिख सकते हैं। तो यहाँ से मैं बैक कर देता हूँ और डन कर देता हूँ। अब देखिए यहाँ पे डन करने के बाद बहुत सारे ऑप्शंस है ये सेव करने के लिए। सबसे पहले तो ऊपर में टाइटल है, इस टाइटल को आप एडिट कर सकते हैं, नहीं तो फिर आपका वो जो भी डॉक्यूमेंट स्कैन करेंगे वो कहाँ पे जाएगा आप उसे ढूंढ नहीं पाएंगे। तो इसे आप सबसे पहले स्कैन सॉरी इसे आप सबसे पहले रीनेम कर लीजिएगा। यहाँ से आप अपना डॉक्यूमेंट का कोई एक नाम डाल दीजिएगा, जैसे मैं यहाँ पे डाल देता हूँ डॉक वन। इसके बाद देखिए ये कहाँ पे सेव होगा ये आपको सिलेक्ट करना है। यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट दो ऑप्शन में ये सिलेक्टेड रहेंगे, गैलरी, pdf. गैलरी में अगर आप टिक करते हैं तो ये jpg फॉर्मेट में भी सेव होगा और pdf में टिक करते हैं तो jpg प्लस pdf दोनों ही फाइल में ये सेव होंगे। और ये कौन से फोल्डर में जाएगा यहाँ पे देखिए दिया हुआ है। आपका मेन स्टोरेज में जाएगा, इसके बाद डॉक्यूमेंट्स नाम का एक फोल्डर बनेगा और उसके अंदर ऑफिस लेंस नाम का एक फोल्डर बनेगा जहाँ पे ये फाइल आपको मिल जाएगा। आप यहाँ से सेव कर सकते हैं। जैसे ही सेव करेंगे आपका डॉक्यूमेंट जो है वो रेडी हो जाएगा। ये देखिए दोनों ही फॉर्मेट में रेडी हो चुका है। ये pdf फॉर्मेट में है और ये jpg फॉर्मेट में है। इसके पहले मैंने एक डॉक्यूमेंट स्कैन किया था, वो भी यहाँ पे दिखा रहा है। अभी यहाँ पे देखिए ऊपर में राइट साइड में ये जो तीन डॉट है इस पर क्लिक कीजिएगा तो इसमें आपको कुछ ऑप्शंस मिल जाएंगे, जैसे रेजोल्यूशन। इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप रेजोल्यूशन सेलेक्ट कर सकते हैं। कोई कोई ऐसा वेबसाइट होता है जहाँ पे आप जब डॉक्यूमेंट अपलोड करते हैं तो उसमें कुछ लिमिटेड साइज़ दिया हुआ रहता है, जिससे अगर आपका ओवर साइज होगा डॉक्यूमेंट तो अपलोड नहीं होगा। सपोज़ किसी वेबसाइट में आपको 200 के बी तक ही फाइल अपलोड करने का परमिशन है, तो आप यहाँ से उसे कंट्रोल कर सकते हैं। पहले ही आप डॉक्यूमेंट स्कैन करने के पहले इस इनमें से जो सबसे लोवेस्ट वाला है उसे आप सिलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे ये 0.1 एम है, मतलब लगभग 100 या 150 के बी का ये फाइल बनेगा। इसके ऊपर वाला 0.2 एम, मतलब इसमें अगर आप अपना डॉक्यूमेंट को स्कैन करते हैं तो लगभग 200 के बी या 250 के बी ऐसा ही कुछ साइज़ का आपका डॉक्यूमेंट सेव होगा। तो पहले आप इसे सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद दूसरा ऑप्शन देख लेते हैं। यहाँ से शटर साउंड आप इसे ऑफ कर सकते हैं या ऑन कर सकते हैं। माई फाइल्स के अंदर आपका जितना भी स्कैंड डॉक्यूमेंट होंगे वो आप देख सकते हैं। और सेटिंग्स ऑप्शन में आप इनमें से कुछ सेटिंग्स अपने अनुसार चेंज कर सकते हैं। तो इसमें कुछ खास ऑप्शन नहीं है चेंज करने के लिए, तो इसे छेड़ने का ज़रूरत नहीं है। बस आप सिंपली डॉक्यूमेंट स्कैन कीजिए, उसे pdf या jpg फॉर्मेट में कन्वर्ट कीजिए। तो दोस्तों आपने देखा ये एप्लीकेशन को यूज़ करना कितना सिंपल है। ये एक छोटा सा वीडियो था, मैंने आपको बताया कि Microsoft Lens का यूज़ करके आप अपने डॉक्यूमेंट को कैसे इजी तरीके से स्कैन कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो आपको कैसी लगी नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक ज़रूर करें और ऊपर ऑल नोटिफिकेशन को ऑन ज़रूर करें। तो मिलते हैं इसी तरह के एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।